डबल एयरबैग मिल जाता है, मैनुअल ट्रांसमिशन में मिलती है आपको। स्टेयरिंग में भी एयरबैग मिल जाता है। अगर हम रनिंग की बात करेंगे तो रनिंग आप देख सकते हैं। सोफ़ा सीट आपको मिलती है दोनों और लेफ़्ट साइड की कंडीशन भी आप देख सकते हैं। 2016 का मॉडल है। मिरर भी आप देख सकते हैं, सारे इसमें जो है 16 के हैं। कोई भी स्क्रैचेस डैमेज नहीं रहने वाला है। अगर हम बात करेंगे अंदर इंटीरियर की तो इंटीरियर में आप, आपको काफ़ी फ्यूचर मिल जाते हैं। एनओसी चाहिए तो एनओसी भी मिल जाएगी और ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी मिल जाएगी। फर्स्ट ओनर रहने वाली है, बाकी नंबर शो सामने हो रहा है। आप welcome to car zone Delhi, मैं आपके साथ फरीद अहमद। आज की नई वीडियो में सभी का स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं सब लोग खैरियत से होंगे। आज की जो गाड़ी रहने वाली है बहुत ही स्पेशल है और आप इस गाड़ी को क-, मतलब अगर दिल्ली में सर्च करेंगे तो इतने कम प्राइस में और इतनी मेंटेन और सेवन सीटर में और वो भी ऑल इंडिया परमिट की गाड़ी आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि ये जो गाड़ी है कमर्शियल नंबर में रहने वाली है। देख सकते हैं आप, येलो प्लेट में है, यूपी का नंबर है। इसमें इसमें जो आता है मतलब जी, जी फोर और जी थ्री वेरिएंट आता है। तो ये वाला जो वेरिएंट है जी थ्री है, जिसमें कि आपको छोटे छोटे से डिफरेंट मिलेंगे, वो मैं आपको बताता चलूँगा। सबसे पहले हम बात करेंगे, इसमें रियर वाइपर नहीं मिलता आपको, पूरी बॉडी लाइन आपको फोर वाली मिलती है, जैसे कि आप गेट देख सकते हैं। अलाई व्हील भी आपको इसमें मिल जाते हैं आफ्टर मार्केट, और फ्रंट लुक भी आपको इसमें जी फोर की मिलती है, जो कि फ्रंट लुक देख सकते हैं आप, बहुत ही अच्छी कंडीशन में है, कोई भी दिक्कत नहीं रहने वाली है और ना ही कोई काम आपको कराने की इसमें ज़रूरत है। परमिट भी इसका अवेलेबल है और फर्स्ट ओनर में गाड़ी रहने वाली है। लेफ्ट साइड की कंडीशन भी आप देख सकते हैं, कोई भी स्क्रैचेस डैमेज नहीं रहने वाला है। अगर हम बात करेंगे अंदर इंटीरियर की तो इंटीरियर में आप, आपको काफ़ी फ्यूचर मिल जाते हैं। कमर्शियल नंबर में है, आप आराम से किसी भी स्टेट से इसी नंबर पे भी यूज़ कर सकते हैं और अपनी स्टेट का एनओसी लेके आप रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। तो गाड़ी का जो इंटीरियर है ब्लैक और देख सकते हैं हल्का ब्राउन कलर में रहने वाला है। डबल एयरबैग मिल जाता है, मैनुअल ट्रांसमिशन भी मिलती है आपको, स्टेयरिंग में भी एयरबैग मिल जाता है। अगर हम रनिंग की बात करेंगे तो रनिंग आप देख सकते हैं दो लाख आठ हज़ार इसकी रनिंग है, जेन्युइन सर्विस रिपोर्ट के साथ में। गाड़ी की कंडीशन बहुत ही प्यारी है और हाफ सेल्फ में गाड़ी जो है स्टार्ट है, कोई भी लाइट एक्स्ट्रा मीटर में नहीं रहने वाली है। देख सकते हैं आप, इसमें जो मीटर आपको मिलता है जी थ्री में ये वाला मीटर मिलता है, आरपीएम का मिल जाता है और ये पेट्रोल का मिल जाता है, बाकी ये रनिंग का मिल जाता है। जी फोर में दूसरा आता है और एसी के बैंड भी आपको आगे भी मिल जाते हैं। यहाँ पे जो लाइट आती है जी फोर में वो इसमें आपको अवेलेबल नहीं मिलती है और एसी बैंड भी मिल जाते हैं। कुछ कस्टमर कहते हैं मतलब मतलब जी थ्री में एसी बैंड ऊपर नहीं होते हैं, तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे भी बैंड है और फ्रंट में भी बैंड रहने वाले हैं एसी के और उसके पीछे भी बैंड है। मतलब पूरी बॉडी लाइन, पूरी गाड़ी में आपको दो डिफरेंट मिलते हैं, जो कि मीटर का और दूसरा लाइट का और तीसरा जो है वाइपर का। बाकी फोर ही है पूरी गाड़ी में, आप देख सकते हैं। सीटों की कंडीशन भी आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी रहने वाली है। एट सीटर है तो आपको पीछे की सीट पे लेके चलते हैं। पीछे भी आपको सोफ़ा सीट मिलती है, चारों पावर विंडो मिल जाती है। साइड में एडजस्ट करने का ऑप्शन यहाँ से मिलता है आपको। नॉन एक्सीडेंट की आपको गारंटी मिलती है, देख सकते हैं आप, सील्डें चेक कर सकते हैं गेटों की। कहीं से भी यूपी का नंबर है तो डस्टिंग कुछ भी नहीं रहने वाली है किसी भी गेट में, ना ही पिलर में है। सोफ़ा सीट आपको यहाँ पे भी मिलती है और इसके पीछे में भी मिल जाती है। एसी के बैंड आपको ऊपर में मिल जाते हैं और पीछे वाली सीट के लिए यहाँ पे मिल जाते हैं आपको एसी के बेड। बस इतना डिफरेंट है, बाकी सेम रहने वाली है, काम पूरा करेगी और चलेगी पूरी, कोई भी किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। बैक प्रोफाइल की बात करेंगे तो देख सकते हैं आप टेल लाइटों की कंडीशन जो कि बहुत ही अच्छी कंडीशन में है। बूट स्पेस भी आपको इसमें काफ़ी मिलता है। एट सीटर है तो आप इनको फोल्ड करके अपने लिए यूज़ भी कर सकते हैं। बाकी कमर्शियल में एट सीटर है तो ज़्यादा सवारी भरने के लिए ज़्यादा बेस्ट रहता है। सोफ़ा सीट आपको मिलती है दोनों और लेफ़्ट साइड की कंडीशन भी आप देख सकते हैं। 2016 का मॉडल है। मिरर भी आप देख सकते हैं, सारे इसमें जो है 16 के हैं, कोई भी रिप्लेसमेंट नहीं रहने वाला है। गाड़ी का कंडीशन बहुत ही प्यारा है, कोई भी सस्पेंशन वगैरह का कोई काम खर्चा नहीं है। पूरा डैशबोर्ड क्लीन रहने वाला है, सीटें बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन की है, रूफ भी बिल्कुल क्लीन है। एनओसी भी इसका मिल जाएगा। अगर आपको यही नंबर यूज़ करना है ऑल इंडिया परमिट में, आपको किसी भी स्टेट में यूज़ करनी है तो ऑल इंडिया परमिट में आप इसको नम, इस नंबर को यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर आपको एनओसी चाहिए तो एनओसी भी मिल जाएगी और ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी भी मिल जाएगी। फर्स्ट ओनर रहने वाली है, बाकी नंबर शो सामने हो रहा है। आप कोई भी डिटेल चाहिए तो आप एम परिवहन पर डाल के चेक कर सकते हैं। तो इसका जो प्राइस रखा हमने सात लाख पच्चीस हज़ार। गाड़ी जो है मोती नगर में है। आपको car zone delhi गूगल पर सर्च करके और लोकेशन मिल जाएगा, नहीं तो दिए गए नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करके विज़िट कर सकते हैं, मोती नगर करमपुरा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई गाड़ी के साथ। Thank you so much.